नमस्कार and I welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, monkey pox जो कि आजकल बहुत ज़्यादा न्यू, न्यूज़ में फैला हुआ है, आई होप आपने अब तक इसका नाम काफ़ी बार सुन चुके होंगे। ये आजकल बहुत तेज़ी से फैल रहा है और 21 देशों से होते हुए ये इस अब india में भी आ चुका है। हालांकि ये कोई नई बीमारी नहीं है, पहले भी इसके काफ़ी आउटब्रेक्स आ चुके हैं और ये पहले से भी इस बीमारी के बारे में हम लोग को पता हुआ था। लेकिन इस पहला केस जो है रिपोर्ट होता है यूके में, जिस जिसको लिंक किया जाता है Nigeria से। कहा जाता है कि जो एक आदमी था वो Nigeria से आया यूके में, जिसके बाद ही ये बीमारी यहाँ पर शुरू हुई है। तो ये monkeypox है क्या और किस तरह से ये फैलता है, इसके सिम्टम्स क्या है और कितना डेंजरस है ये, ये सब हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। और भी बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा, बस आपको बने रहना है एंड तक इस वीडियो में। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो like, comment, share, subscribe video पे करना है। दोस्तों, monkeypox एक वायरल जोनोसिस डिसीज़ है, जिसका मतलब है कि ये वायरस के थ्रू फैलता है और जोनोसिस का मतलब है कि ये एनिमल्स टू ह्यूमंस फैलता है। ऐसा नहीं है कि ह्यूमन टू ह्यूमन नहीं फैल सकता, लेकिन इसके चांसेस कम होते हैं देन एनिमल टू ह्यूमंस फैलने के। और ये जो बीमारी है ज़्यादातर वेस्ट और सेंट्रल Africa में पाया जाता है। इस बार इस बीमारी की शुरुआत हुई है यूके में, जिसके बाद से जो है ये बाकी कंट्रीज़ में भी फैलने लगा और अभी अमेरिका, सिंगापुर ऐसी 21 कंट्रीज़ में ये फैल चुका है। और india में भी हाल ही में कुछ नए केसेस देखने को मिले हैं साउथ में, केरला स्टेट में। जो वायरस इसमें इन्वॉल्व है, जिस वायरस की वजह से ये फैलता है, उस वायरस का नाम भी monkeypox है और इस ये वायरस बिलोंग करता है ऑर्थोपॉक्स वायरस फैमिली से, जिसके जिस फैमिली से स्मॉल पॉक्स वायरस भी बिलोंग करता है। अगर इसकी हिस्ट्री की बात करें तो ये बीमारी के बारे में हम लोग को पता चलता है 1958 से, जब कुछ बंदरों में अजीब से सिम्टम्स देखने के बाद उन पर रिसर्च की जाती है, जिसके बाद एक नया वायरस मिलता है जिसका ये लोग नाम रख देते हैं मंकी वायरस। का जो ओरिजिन है ये मंकी से हो, ये कंफर्म नहीं है। सबसे पहले ये डिस्कवर हुआ मंकी में, इसलिए मंकी इसका नाम रख दिया जाता है। उसके बाद 1970s में कांगो में एक छोटे से बच्चे के अंदर कुछ अलग सिम्टम्स देखे गए जो कि काफ़ी हद तक रिलेटेड थे स्मॉल पॉक्स से। उसके बाद उसके बाद जब और उसको इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता लगा कि ये जो वायरस है ये वही वायरस है जो 1958 में मंकी के अंदर देखा गया था। तो ये पता चलता है कि ये ह्यूमन में भी ट्रांसफ़र हो सकता है। अगर इसके सिम्टम्स की बात करें तो फीवर आना, बॉडी में पेन होना, सर में दर्द होना, रैशेज और इस तरह के कुछ सिम्टम्स होते हैं इसके, जो कि बहुत कॉमन है बाकी बीमारियों में भी। अगर आपको इस तरह के कुछ सिम्टम्स आज के टाइम पर दिखाई देते हैं तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। और हिस्ट्री हो गई, सिम्टम्स हो गया, ये भी बता दिया कि फैलता कैसे है, लेकिन किस तरह से फैलता है ये बात भी जान लेते हैं। जो अगर हम लोग एनिमल्स टू ह्यूमंस की बात करें तो उनके के स्किन टू स्किन कांटेक्ट से या फिर ब्लड से या बॉडी फ्लूइड के कांटेक्ट से या फिर उनका अनकुक्ड मीट खाने की वजह से ये फैल सकता है ह्यूमंस में एनिमल्स के थ्रू। अगर ह्यूमंस टू ह्यूमंस ट्रांसमिशन की बात करें तो सेक्सुअल इंटरकोर्स हो गया, बॉडी फ्लूइड्स हो गई और ब्लड्स का जो है ट्रांसमिशन हो गया, रेस्पिरेटरी ट्रैक सीक्रेशन, जैसे आपने छींका और आपका जो जो ड्रॉपलेट्स होते हैं वो किसी के उसमें चला गया और आप इन्फेक्टेड हो तो सामने वाला भी इन्फेक्टेड हो जाएगा। इन सब के बाद यहाँ तक कि स्किन टू स्किन टच से भी ये बीमारी जो है वो ट्रांसमिट कर सकती है ह्यूमंस टू ह्यूमंस। अगर इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो ये बीमारी ज़्यादातर केसों में तीन से चार हफ्ते में अपने आप अपने आप ठीक हो जाती है। और इसके वैक्सीन्स की अगर बात करें तो इसमें जो इसकी अलग से भी वैक्सीन है, लेकिन 85 परसेंट केसेस में ऐसा देखा गया है कि जिन लोग ने स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन लगाई है वो वैक्सीन इसमें भी इफेक्टिव होती है और इसमें भी अपना रिजल्ट देती है, इससे भी प्रिवेंट करती है। लेकिन 1980 में इस वर्ल्ड को स्मॉल पॉक्स फ्री डिक्लेयर कर दिया गया था, उसके बाद भी इसका स्प्रेड कई जगह हम लोग को देखने को मिला है। तो इसका मतलब जो ये वैक्सीन थी स्मॉल पॉक्स की, जिसको माना जाता था कि ये 85 परसेंट केसेस में इफेक्टिव है, हो सकता है ये क्लेम गलत हो, क्योंकि ये monkeypox disease काफ़ी रेयर है, इसलिए इस बीमारी को मॉनिटर करने के लिए या फिर इस बीमारी प्रिवेंट करने के लिए कोई ग्लोबल सिस्टम नहीं है। तो फिर हम लोग आ जाते हैं अपने फाइनल क्वेश्चन पे कि ये बीमारी आखिर है कितना डेंजरस, इसकी वजह से फिर से lockdown लगेगा, फिर से हम लोग घर में बंद हो जाएंगे, या फिर कितना फैलेगा ये, इतनी डेथें हो सकती है। देखो, डेथ का जो सवाल है, इसमें डेथ होती है कई केसेस में, लेकिन वो बहुत रेयर है। ये बीमारी एक्चुअली में खुद में खूब बहुत ज़्यादा रेयर है और इसका जो स्प्रेड है वो भी उतना नहीं है जितना corona वायरस का स्प्रेड था, यानी जितनी तेज़ी से वो फैल रहा था उतनी तेज़ी से नहीं फैलती है, उसलिए हम लोग को डरने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा है कि इसका जो डेथ रेट है वो बहुत कम है, तो उसकी वजह से भी हम लोग को बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा, ये बीमारी खुद में रेयर है, लेकिन अभी ये बीमारी india में एक दो केसेस आ चुके हैं, तो यहाँ थोड़ा कैच है, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि ये उतनी खतरनाक बीमारी नहीं है, इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन प्रिवेंटिव रहने की ज़रूरत है। और अभी के जो सिचुएशन है उस पर देख के ये कहा जा सकता है कि कोई lockdown नहीं लगने वाला या फिर कोई आपका जो बिजनेस है, आपका काम है, उसमें रुकावट नहीं आने वाला, आप ये चलता रहेगा। फिर भी ज़रूरत है हम लोग जितना कोशिश जितना कर सकते हैं अपने आप को प्रिवेंट रख करें और अपनी इम्यूनिटी पे वर्क करें, अपने जो अच्छी हेल्दी हैबिट होती है उसको अपनाएं, ताकि ये जो डेथ वाला जो केस है, और हम भले ये केस कम है लेकिन हमारा केस उस केस में ना आए। इसका अब तक का जो सबसे बड़ा आउटब्रेक है वो आया था 2017 में Nigeria में, जिसमें काफ़ी लोगों की जो है डेथ हो गई थी, जान चली गई थी। इसलिए मैं कहूँगा आपको कि भले ही इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हम लोग जितना कोशिश कर सकते हैं अपने आप को प्रिवेंट कर जितना कर सकते हैं उतना हम लोग को करना चाहिए। और जो हम लोग बेसिक चीज़ है जो अपना सकते हैं, जैसे कि इम्यूनिटी पे अपने वर्क करना, और हम लोग को क्या इम्यूनिटी के लिए क्या ज़रूरत है ये अब तक सबको पता चल चुका है corona वायरस की वजह से, तो उस चीज़ को अभी भी अपनाए रखिए और जो एक हेल्दी लाइफस्टाइल होती है उसको अपनाइए, और बाकी बहुत ज़्यादा इससे टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो that's it for the video, have a nice day, take care.